दोस्तो स्वागत है आप लोग का NEWS of the day में मेरा नाम मेरा राजी संजन दोस्तो रोज के तरह आज भी आया हूं आप लोग एधाम ज़बर दस्तो शुरू करते हैं देखते हैं क्या है आज का नियूज़ दोस्तो अतिक एंड शंस दोस्तो अतिक अहमद यह उत्तरप्रदीश का गेंग्स्टर और इनका सन इनका बेटा दोस्तो आज एक यूपी में फिर से गारी तो नहीं पल्टी है पगर यहां पे अतीक के बेटे असद का जहांसी में एंकाउंटर हुआ है इसके बारे पूरा डीटेल जाने में कैसे क्या हुआ कौन है तो दोस्तो चैनल पे अगर न पे या फिर इंटरनेट पे देखा होगा इस तरह की के हेडलाइन कि उमेश पाल केस में अतीक एहमद के बेटे का एंकाउंटर या अतीक के बेटे असद का जहांसी में एंकाउंटर इस तरह के का काफी हेडलाइन आपने सुना होगा हो सकता है आपने पूरा निउस नहीं देखा होगा या देखा होगा, देखा होगा तो बहुत अच्छी बात है, बताता हूं क्या है मामला, दोस्तो ये अतिक एहमद गैंस्टर है, यूगतर प्रदेश के, और इनका बेटा है जो था असद, और इनका एक शूटर भी था गुलाम, तो ये दोनों का इंकाउंटर ये मामला था, 2005 में, विधायक राजुपाल की हत्या होई थी, तो इसी का ये मामला था, और इस मामले में उमेज पाल प्रमुग गवा थे, 24 फरवरी को सुक्रबार को करीव, साड़े 4 बज़े उमेज कार से वापस वापस जा रहे थे, अपने घर के लिए, और जैसे ही गे जान से मारने का मामला है, और इस मामले में ये फरार थे, असद, और इनका सूटर गुलाम, और अतिक एहमद भी इस सब में, दोस्तों, इनका भी काफी बड़ा मामला है, किसी एक दिन और वीडियो बनाऊंगो, असने, फिलाल, आज है, इनका इंका इंकांटर कर दिया गा अतिक अहमत के बेटे का अतिक इंकाउंटर शूटर गुलाम भी धेर तो दोस्तों यह जो था उमेश पाल मडर केस में यह लोग इंवाल्व थे और इन दोनों पर प्माच लाग का जुर्माना भी यह था इनाम भी घुशित था असद और गुलाम पर प्माच लाग का इनाम ही था गैंग्स्टर अतिक अहमत के बेटे असद और शूटर गुलाम मौमत को यूपल पुलिस ने गुरुबार को मार गिरा है दोनों मेश पाल मडर केस के वॉंटेट थे दोनों पांच पांच लाग रुपय के इनाम जद भी थे एनकाउंटर जहासी में हुआ है दोस्तो SDF ने किया है प्रसंत कुमार ADG law and order ने बताया कि इन्पुट थे और रास्ते में काफिले पर हमला करके अतिक को छोड़ाने की प्लानिंग की जा रही थी तो दोस्तों यह मामला है पूरा अतिक अहमत यह जो है यह असद है और यह है अतिक अहमत इनको छोड़ाने का मामला इसी में encounter किया गया है अब कुछ photographs भी दिखा देता हूं यह दोनों देखिए encounter के photographs है यह है असद इनके हाथ में revolver भी देख सकते हैं आप इनका motorcycle भी गिरा हुआ है कटना स्थल पर और यह है गुलाम महमद यह इनका shooter बताया जा रहा था और यह असद दोनों ही most wanted थे अतिक क इनकाउंटर करते हैं तो दोस्तों यह असद का file photo है encounter हुआ है तो दोस्तों मामला यह काफी पुराना है लेकिन यह आज encounter हुआ है और यूपी सरकार ने सरकार ने इस पर काफी बहवाई आया और इनस पर बयान भी बहुत सारे नेताओं का आया है इसके बाद वो भी मैं बत सब्सक्राइब कोर्ट में विश्वास नहीं रखते यह encounter करते हैं तो दोस्तों इनका काफी तीखा बयाना है मतलग सरकार के या फिर पुलीस की कारवाई पर इनको भरुसा नहीं अखले से आदर अधर अधर बैसी साहब जो है इनको बयान दिया है हरियाना में जुनैद और नासीर के मारने वालों को भी गोली मारेंगे क्या तो इनको भरुसा नहीं मायावती अतिक एहमत के बेटे और एक अन्य आज पुलीस मुटवेड में हुई हत्या तो दोस्तों ये तीनों बड़े निताओं का वयान है ये एक ही तरीके का वयान है कि इनको सरकार ने मार दिय जाना की बताव मतलब इनको कोट पे भरुसा नहें कोट में ले जाना चाहिए था तो आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में जरूर रखेगा और सरकार का अपना अलग है अभी पक्षी का अलग ही रूख होता है हर मामले पर तो दोस्तो आपका क्या इसके बारे में कहना है जरूर कमेंड बॉक्स में लिखे आज के लिए इतना ही था मिलते हैं किसी और वीडियो में दोस्तो आज के लिए अगर चैनल पर आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब जर क्षब कर दोख है अजुआ हैं किसी और जीए में किसी और अजूआ है जर्गी येप समना है किसी और के लिए को अजूआ है